नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel access academy पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में 12,460 शिक्षक भर्ती में चयनितों के स्कूल आवंटन और उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती आरक्षण मामले को लेकर के हाईकोर्ट सुनवाई से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट डिस्कस करेंगे। आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट करें, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आइए साथियों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले बात करेंगे बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती स्कूल आवंटन को लेकर के डीजी मैम और सचिव सर ने क्या लिया बड़ा फैसला, ग्यारह मार्च सुप्रीम कोर्ट सुनवाई को लेकर के क्या बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। दोस्तों 12,460 शिक्षक भर्ती में चयनित साथियों को दो महीने से स्कूल आवंटन का इंतजार है। नियुक्ति पत्र उनके हाथ में है, लेकिन स्कूल आवंटन का इंतजार उनका समाप्त होने का नाम नहीं ले रहा है। फाइनली चयनित जब बहुत मानसिक, आर्थिक और सामाजिक रूप से प्रताड़ित हो गए तो उनकी तरफ से डिसीजन लिया गया कि सभी चयनित साथी मिलकर के लखनऊ पहुंचते हैं, जहां पर SCERT में डीजी मैम सचिव सर से निवेदन करेंगे स्कूल आवंटन को लेकर के और बेसिक शिक्षा मंत्री संदीप सिंह जी से भी गुहार लगाएंगे स्कूल आवंटन को लेकर के। आप सभी को बता दें पिछले तीन दिनों से लगातार दिन रात एक किए हुए हैं हमारे चयनित भाई बहन और अपने स्कूल आवंटन को लेकर के दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, लेकिन विभाग और शिक्षा मंत्रालय की तरफ से स्कूल आवंटन को लेकर के कोई भी डिसीजन देखने को नहीं मिला। आप सभी को बता दें कल अभ्यर्थियों को एक बार आश्वस्त किया गया था कि आप सभी लोग अपने जो भी निवेदन कार्यक्रम या धरना प्रदर्शन जो भी क्रियाकलाप कर रहे हैं इनको स्थगित कर दीजिए, आप सभी लोग अपने घरों को वापस चले जाइए। हम 11 मार्च सुप्रीम कोर्ट सुनवाई में बेहतर पैरवी करने जा रहे हैं और वहां से चीजें जो हैं उसके बाद ही आप सभी को स्कूल आवंटन पर कार्रवाई की जाएगी। आप सभी को बता दें इससे चयनित साथी जो है वो संतुष्ट नहीं थे और कह रहे थे अगर स्कूल आवंटन को लेकर के कोई भी दिक्कत है तो हम लोगों को बीएसए ज्वाइन करा दिया जाए। दोस्तों आज सुबह से ही आप सभी को बता दें चयनित साथी SCERT पर उपस्थित हुए और अपनी मांगों को, अपने निवेदन को लेकर के लगातार चीजों को उठाते रहे। लेकिन आप सभी को बता दें SCERT पर जो है एक तरीके से कह लीजिए कि उनके स्कूल आवंटन की बात को, निवेदन को नहीं सुना गया, क्योंकि सुना जाने का तात्पर्य दोस्तों यहाँ पर तब निकलकर सामने आता है जब उनकी बातों को सुना जाए और कुछ उनके समाधान के लिए कदम उठाया जाए। तो कुल मिलाकर के आप सभी साथियों को बता दें आज सुबह से ही बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में चयनित भाई बहन स्कूल आवंटन के लिए निवेदन के लिए धरना प्रदर्शन करते रहे और आज जोरदार तरीके से जोश में आए अभ्यर्थियों को धरना प्रदर्शन के रूप में नारेबाजी करते हुए देखा गया, पोस्टर भी लहराते हुए देखा गया और उनकी एक ही मांग है कि हम सभी को स्कूल आवंटित किया जाए और अगर सरकार और विभाग को स्कूल आवंटन करने में कोई दिक्कत है, सुप्रीम कोर्ट में मामले को फाइनल कराने के बाद स्कूल आवंटन करना चाहती है तो हम सभी लोगों को बीएसए ज्वाइन करा दे और हम सबों की सैलरी निर्गत होने लगे और हम सभी लोग वहां पर जो भी कार्य दिया जाएगा उसको करते रहेंगे। लेकिन आप सभी को बता दें ये ना तो स्कूल आवंटन की मांग को एक्सेप्ट किया गया है और ना ही आपको बता दें बीएसए ज्वाइन कराने को लेकर के कोई ऑफिशियल आदेश निर्गत किया गया है। आप सभी को बता दें दोपहर तक सारे चयनित अभ्यर्थी अपने स्कूल आवंटन के निवेदन को लेकर के SCERT पर बैठे रहे।
जोरदार तरीके से नारेबाजी करते रहे। लेकिन जब समाधान नहीं निकला तो आप सभी साथियों को बता दें, लगभग दो बजे के बाद में SCERT से चयनित अभ्यर्थी अपने नियुक्ति पत्र के साथ बीजेपी कार्यालय पहुँच गए और बीजेपी कार्यालय पर अपनी मांगों को लेकर के जो है नारेबाजी करने लगे। अब आप सभी साथियों को बता दें, बीजेपी कार्यालय पर भी उनके सबके पहुँचने से वहाँ की भी सुरक्षा बढ़ा दी गई है। आप सभी लोग देख सकते हैं, एक प्रमुख समाचार एजेंसी की तरफ से भी इस मामले को कवरअप किया गया है। तो यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि 12,460 शिक्षक भर्ती के चयनित साथियों की तरफ से स्कूल आवंटन की मांग को लेकर के बीजेपी कार्यालय का घेराव किया गया। बीजेपी कार्यालय और विधानसभा पर सुरक्षा बढ़ी। अभ्यर्थियों के प्रदर्शन को देखते हुए पुलिस बल कर दिया गया है तैनात। 2016 में 12,460 पदों पर निकाली गई थी भर्ती। मेरिट के आधार पर मिला था ज्वाइनिंग लेटर। दो महीने से विद्यालय आवंटन न होने से नाराज अभ्यर्थी पहुँचे थे भाजपा कार्यालय का घेराव करने। लेकिन आप सभी साथियों को बता दें, भाजपा कार्यालय पर जितने भी चयनित अभ्यर्थी पहुँचे थे वहाँ से उन सभी को पुलिस वैन के माध्यम से इको गार्डन में छोड़ दिया गया है। तो ये चीजें आपको बता दें, कोई डिसीजन नहीं लिया जा रहा है, बाकी उनको अपनी अपने स्थानों से हटाने का ही प्रयास किया जा रहा है। बेसिक शिक्षा मंत्री जी के आवास पर जब जाते हैं तो उनको वहाँ से पुलिस वैन के माध्यम से इको गार्डन भेज दिया जाता है। SCERT से कहीं ना कहीं इसी तरीके की प्रशासनिक कार्रवाई देखने को मिलती है। भाजपा कार्यालय पर जब अपनी निवेदन के लिए पहुँचे तो वहाँ पर भी एक प्रशासनिक कार्रवाई देखने को मिली और उनको पुलिस वैन के माध्यम से इको गार्डन भेज दिया गया है। लेकिन आप सभी को बता दें, इस सभी कार्रवाई के बाद भी 12,460 शिक्षक भर्ती में चयनित साथी अपने स्कूल आवंटन को लेकर के बिल्कुल भी नरम नजर नहीं आ रहे हैं और उनका कहना है कि जब तक हम सभी लोगों के स्कूल आवंटन को लेकर के कोई फाइनल आदेश नहीं लिया जाएगा, हाँ अगर स्कूल आवंटन करने में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत है तो बीएसए अटैच कर दिया जाए, वहाँ ज्वाइनिंग करा दी जाए और जो भी वहाँ कार्य होगा वो करते रहेंगे। और आप सभी को बता दें, अब डिसाइड किया गया है कि सभी चयनित साथी स्कूल आवंटन के लिए डटे रहेंगे, 11 मार्च सुप्रीम कोर्ट सुनवाई तक के लिए भी डटे रहेंगे। तो कुल मिलाकर के अभी तक कोई समाधान निकलकर सामने नहीं आया है। अब देखना होगा आज देर शाम जो है क्या कोई बड़ा फैसला निकलकर सामने आ सकता है बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में चयनित साथियों के स्कूल आवंटन को लेकर के या नहीं। वहीं आप सभी को बता दें, अपडेट निकलकर सामने आ रही है कि SCERT पर डीजी मैम और सचिव सर के बीच में एक वार्ता हुई। वार्ता के बाद जो है स्कूल आवंटन को लेकर के बड़ा फैसला लिया गया है और कहा गया है कि हम सभी लोग स्कूल आवंटन जो है वो ग्यारह मार्च सुप्रीम कोर्ट सुनवाई के बाद ही कोई फैसला लेंगे। तो ये चीजें क्लियर हो चुकी हैं डीजी मैम और सचिव सर की आपसी वार्ता के मध्य कि अब स्कूल आवंटन पर जो भी फैसला लेना है वो ग्यारह मार्च सुप्रीम कोर्ट सुनवाई के बाद लेना है। तो कुल मिलाकर के चीजें वही हो रही हैं कि सुप्रीम कोर्ट सुनवाई के बाद ही मामला जो है वो कहीं ना कहीं अब खिसकता नजर आ रहा है। उससे पहले सरकार और विभाग ना तो बीएसए ज्वाइन कराना चाहता है और ना ही स्कूल अलॉटमेंट को लेकर के कोई आदेश निर्गत करना चाहता है। वहीं अब बात कर लेते हैं ग्यारह मार्च सुप्रीम कोर्ट सुनवाई को लेकर के क्या बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में सभी याचिकाओं की सुनवाई बंच के रूप में ग्यारह मार्च को होने जा रही है। और कल आप सभी को बता दें, डीजी मैम, सचिव सर और बेसिक शिक्षा मंत्री संदीप सिंह जी की तरफ से आश्वस्त किया गया था कि ग्यारह मार्च सुप्रीम कोर्ट सुनवाई में सरकार बेहतर पैरवी के साथ जा रही है।
और वहाँ पर जो है ए, अपना काउंटर एफिडेविट फ़ाइल करेगी जो सुप्रीम कोर्ट ने मांगा था और उसके बिहाफ पर मज़बूत पैरवी की जाएगी और वहाँ से मामले को शॉर्ट आउट कराते हुए डायरेक्शन लेकर के स्कूल आवंटन की कार्रवाई को आगे बढ़ाया जाएगा। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर भी एक बड़ा लोचा निकलकर सामने आ रहा है कि कल जब आप सभी लोगों ने अनूप सिंह को सुना होगा तो उन्होंने कहा कि सरकार 11 मार्च को बहुत मज़बूत पैरवी के साथ जा रही, लेकिन अगर 11 मार्च को कोई समाधान नहीं होता है तो हम लोग अगली सुनवाई पर और बेहतर और मज़बूत वकील खड़ा करेंगे जिससे मामला जल्द से जल्द निस्तारित हो। दोस्तों, अगली डेट का इंतज़ार सरकार क्यों करना चाह रही? सरकार अपनी बेहतर एफिडेविट के साथ जाए, जिस तरीके से सचिव सर ने बोला कि 10 मार्च को हम खुद जा रहे हैं दिल्ली सुप्रीम कोर्ट में काउंटर एफिडेविट फ़ाइल करने के लिए। तो जब आप अगली डेट पर मज़बूत वकील खड़ा करने की अपेक्षा 11 मार्च को ही सॉलिसिटर जनरल ऑफ़ इंडिया को उतारें और मामले को शॉर्ट आउट करें, जिससे आपको बता दें जो थर्ड काउंसलिंग का इंतज़ार कर रहे हैं उनके भी सपने पूरे हो सकें और जो चयनित हैं जिनको नियुक्ति पत्र मिल चुका है उनके भी स्कूल अलॉटमेंट का रास्ता साफ़ हो सके। तो चीज़ें सरकार को अभी बहुत कुछ करनी है और सरकार का रवैया वास्तव में बिल्कुल क्लियर नज़र नहीं आ रहा है बारह हज़ार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में जो सुप्रीम कोर्ट सुनवाई को लेकर के, क्योंकि चीज़ें अभी भी क्रिस्टल क्लियर नहीं है। काउंटर एफिडेविट सरकार का अगर 11 मार्च को आ जाता है और फाइनल बहस होते हुए स्कूल अलॉटमेंट को लेकर के जो है डायरेक्शन मिल जाती है तो ये बहुत ही बेहतर होगा। अदरवाइज़ आप सभी को बता दें, अब स्कूल आवंटन को लेकर के 11 मार्च के बाद ही कोई कार्रवाई होती नज़र आएगी, क्योंकि डीजी मैम और सचिव सर ने बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि अब स्कूल आवंटन को लेकर के कोई भी फैसला, चाहे स्कूल अलॉटमेंट हो चाहे बीएससी में ज्वाइन कराना हो, सारी चीजें 11 मार्च के बाद ही देखी जाएँगी। तो कुल मिलाकर के अभी तक आप सभी को बता दें, जो ये लोग कह रहे हैं कि धरना हुआ सफल, दोस्तों धरना अभी कुछ भी सफल नहीं हुआ, हमारा मामला जहाँ था वहीं पड़ा हुआ है। धरना सफल तब मानेंगे जब हमारे स्कूल अलॉटमेंट के ले, को लेकर के जो हमारी डिमांड है उनको एक्सेप्ट किया जाए, उन पर कार्रवाई आगे सुनिश्चित करने को लेकर के ऑफिशियल आदेश निर्गत किया जाए। तो कुल मिलाकर के ग्यारह मार्च सुप्रीम कोर्ट सुनवाई के लिए जितने भी केस लिस्टेड हैं उनकी कॉज लिस्ट जारी हो चुकी है और अभी ये डिसाइड नहीं हुआ है कि कौन सा मैटर किस कोर्ट में लगेगा। जैसे ये डिसाइड होता है तो विस्तृत कॉज लिस्ट डिटेल के साथ आप सभी के बीच जुड़ेंगे। फिलहाल बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण अपडेट के बाद अब हम बात करेंगे उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आरक्षण मामले को लेकर के हाईकोर्ट की डबल बेंच सुनवाई को लेकर के महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में। दोस्तों, हमने आप सभी को बताया था कि बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती के साथ साथ उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में भी आज जो है कोर्ट केस की सुनवाई लगी हुई है, जिसमें उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती आरक्षण मामले को लेकर के अभ्यर्थियों को काफी उम्मीदें थी। मामला आप सभी को सुबह हमने डिस्कस किया था कि तीन सौ बासठ नंबर पर लिस्टेड हुआ था और कोर्ट नंबर एक में, लेकिन आज आप सभी को बता दें उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले को लेकर के अताउर रहमान मसूदी सर की डीबी में जो है मामले की सुनवाई नहीं हुई है और इसमें अगली डेट जो है वो 11 मार्च दे दी गई है और बोला गया है कि 11 मार्च से कंटिन्यूसली इस मामले को सुनवाई करते हुए जल्द से जल्द निस्तारित करेंगे। दोस्तों, इस तरीके से उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती आरक्षण मामले को लेकर के पहले कई बार जज महोदय के स्टेटमेंट आ चुके हैं, लेकिन अभी तक मामला सॉर्ट आउट नहीं हुआ है। फिलहाल आज उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती आरक्षण मामले को लेकर के कोर्ट में सुनवाई नहीं हो पाई है और 11 मार्च की अगली डेट दे दी गई है। इसी तरीके से संघर्ष जारी है अभ्यर्थियों का सड़क से कोर्ट तक, लेकिन अभी उनको कोई भी हल और समाधान नहीं मिला है। तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट के साथ बारह हज़ार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती स्कूल आवंटन को लेकर के भी जो भी समराइज आज की जानकारी थी वो हमने आप सभी के साथ डिस्कस किया है। उम्मीद करते हैं जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें आगे की लेटेस्ट अपडेट के लिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी साथियों का संघर्ष सफल हो और सभी को सफलता मिले और सभी कामयाब हों और बारह हज़ार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती के भाई बहनों का संघर्ष सफल हो और स्कूल अलॉटमेंट को लेकर के विभाग की तरफ से कोई उचित फैसला लिया जाए जिससे अभ्यर्थियों का भी अहित ना हो और जो कार्रवाई लीगल रूप से चल रही वो चलती भी रहे। तो इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।